स्वागत है आपका चाइल्ड डेवलपमेंट एंड Pedagogy के अगले लेक्चर में। आज इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं motivation यानी अभिप्रेरणा के बारे में। एक ऐसी चीज, एक ऐसा फैक्टर जो सक्सेसफुल होने के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। और ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिससे CTET हो, HTET हो, D triple S B हो, KVS हो, JNV हो, कहीं पे भी आप जाइए इस टॉपिक से सवाल आपको एक दो एक दो मिलेंगे ही मिलेंगे। Because ये एक ऐसी चीज है जिसके बारे में पॉजिटिव रहना, अपने goals, ideas, performance, everything everything is completely related. इस पूरे लेक्चर में हम motivation के बारे में जानने और समझने का पूरा प्रयास करेंगे। और जितने CDP रिलेटेड कंटेंट है उन सारे कंटेंट के वीडियो लेक्चर को अवेल करने के लिए आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, जहां पे बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है। Go there and check it out for more CDP related content. Motivation एक ऐसी चीज है, एक ऐसा, एक ऐसा तरीका है या एक ऐसा प्रोसेस हम कह सकते हैं इसको, जो हमारे जीवन के हर आयाम पे हमारे लिए काम आता है। रिवॉर्ड से रिलेटेड, गोल से रिलेटेड, पीयर से related, friendly, eco friendly environment से रिलेटेड, हमारा डिटर्मिनेशन, चैलेंजेस, अपॉर्चुनिटीज और इनकरेजमेंट, सब कुछ मोर और लेस आकर के motivation से जुड़ता है। और कहीं ना कहीं हर चीज के पीछे कुछ ना कुछ motivation होता है। ह्यूमन लाइफ में motivation बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हर एस्पेक्ट से लाइफ में कोई भी एस्पेक्ट हो, कहीं ना कहीं motivation किसी ना किसी रूप में बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है, तभी हम आगे बढ़ते हैं। मूविंग टू दिस motivation की और लोगों ने motivation के बारे में क्या कहा, जैसे कि रिले एंड लुईस ने बताया कि motivation एक ऐसा प्रोसेस है that helps to direct the learners internal energy towards various goal and objectives in his or her environment. Directly आपको किस तरफ जाना है, जैसे कि सर ने कहा CTET बैच आप ज्वाइन करोगे तो वो आपके motivation को रिफ्यूल करते रहेंगे, हमेशा ज्वाइन करेंगे बीच-बीच में क्लासेस को और आपको motivation देते रहेंगे। तो जब भी ऐसी बात होती है तो आप क्या यहाँ पे क्या करो, वो एक छोटा सा रीइंफोर्समेंट है जो हम कर रहे हैं अपने लर्नर्स को डायरेक्ट करने के लिए। कहीं ना कहीं सर का ये मकसद है कि आप हमेशा मोटिवेटेड रहें CTET के प्रति, अपने गोल के प्रति। आपकी जो इंटरनल एनर्जी है, जो आंतरिक ऊर्जा है, वो अपने गोल के प्रति बहुत ही ज्यादा सही तरीके से निखर के आए और आप अपना एग्जाम क्लियर करो। This is what Lewis and Riley has to say about motivation. Skinner यानी बी एफ स्किनर, जिनके बारे में हमने बात भी की है। और आप मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि बी एफ स्किनर के बारे में हमने क्या पढ़ा है और ये किस चीज से जुड़े हुए हैं, साइकोलॉजी के किस फील्ड से स्किनर जुड़े हुए हैं और बहुत ही ज्यादा फेमस हैं।
Now motivation के बारे में इन्होंने कहा है कि एक सुपर हाईवे है या फिर हाईवे है लर्निंग का, कि लर्निंग के लिए कहीं ना कहीं motivation का होना बहुत ज़रूरी है, तभी लर्निंग होती है। ये बात कहना था स्किनर का। इसके इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट जो motivation के कुछ इस तरीके के हैं कि नीड्स नीड्स जैसे कि बायोलॉजिकल और सोशियोजेनिक सोशियोजेनिक या जो हमारे बायोलॉजिकल नीड है, जैसे कि भूख, प्यास या जो भी चीज़ें हैं जो निहित हैं वो हमें जीने के लिए चाहिए, वो हमारे जैविक नीड्स हैं, आवश्यकताएँ हैं। फिर सोशियोजेनिक जो हमारे समाज में आवश्यकताएँ हैं वो, जैसे कि एक सामाजिक व्यक्ति जिसे जिसे हम सामाजिक व्यक्ति कहते हैं, उसकी बहुत अच्छी रिस्पेक्ट होती है। एक बहुत सारे तरीके के हमने क्राइटेरिया सेट कर रखे हैं जिसपे हम उन्हें नापते हैं और कहते हैं कि ये व्यक्ति बड़ा ही सामाजिक पर्सन है। देन नेक्स्ट इज ड्राइव. ये ऐसी चीज जो आपको एक्टिवेटेड रखती है, जैसे कि खाना, भूख लगी है, नीड है, क्या नीड आया कि खाना खाना है, लेकिन खाना खाने के लिए आपने जो चीजें सक्रिय, आपको सक्रिय रखने के लिए क्या चाहिए था, उस नीड के ऊपर आप ध्यान करो। वो ड्राइविंग फोर्स क्या था, फूड था। Food was the driving force. And next is incentives, यानी प्रोत्साहन। आपको खाने के बाद क्या महसूस हुआ, पेट भर गया, दिमाग में जो उथल पुथल थी सारी शांत हो गई, तो वो क्या था, रिवॉर्ड था एक। उस खाना खाने के बाद मेहनत करने का एक रिवॉर्ड जो था, खाना बनाया, खाया और पेट भर गया, तो दैट इज अ रिवॉर्ड, वो प्रोत्साहन था, उसी को हम कहते हैं इंसेंटिव्स। तो ये तीनों चीजें जो है इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है motivation का। फीचर्स ऑफ motivation देख लेते हैं फटाफट से। ये एक साइकोलॉजिकल फीचर है, साइकोलॉजिकल प्रोसेस है, कंटिन्यूअसली चलते रहता है, बहुत ही अनप्रिडिक्टेबल कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। बिकॉज अनप्रिडिक्टेबल और कॉम्प्लेक्स हम इसलिए कहते हैं, कभी-कभी आप सिर्फ एक लाइन से, एक वाक्य से बहुत ज्यादा मोटिवेटेड हो जाते हो कि आप अपने लाइफ में कुछ बहुत अच्छा अचीव करने का गोल रखने लगते हो, आपकी पूरे लाइफ की दिशा बदल जाती है उस एक वाक्य से, उस एक स्थिति से, उस एक घटना से। तो वो एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स और अनप्रिडिक्टेबल प्रोसेस है। इसके जो बिहेवियर पे हमारा इन्फ्लुएंस है, बहुत ही स्ट्रांग प्रभाव पड़ता है। साथ में पूरा का पूरा ये इंडिविजुअल को बदलने का भी अपने अंदर कैपेसिटी रखता है। और ये दो, दोनों तरीके का हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। पॉजिटिव जो चीज़ें अच्छी हैं वो और वो बढ़ रही हैं, और नेगेटिव वो जो कि आपने कोई एक बिहेवियर अटेन किया है जिसमें आपको अच्छा कोई सफलता नहीं मिल रही है आपको, तो आपने क्या किया, डिमोटिवेट हो गया, तो वो नेगेटिव भी होता है। ऐसा नहीं कि हमेशा सिर्फ पॉजिटिव ही होता है, हम डिमोटिवेट भी होते हैं, तो उसको हम नेगेटिव motivation कहते हैं। आप भी अपने आप को मोटिवेट कीजिए Delhi Bytes की वेबसाइट के साथ। CTET के मॉक पेपर अवेलेबल हैं Delhi Bytes dot in पर। Go there and boost your performance a level up. Now moving forward, types of motivation. Types में हमारे पास दो सबसे इंपॉर्टेंट Motivation है जिसको हम कहते हैं आंतरिक प्रेरणा और बाहरी प्रेरणा, यानी intrinsic motivation and extrinsic motivation. जो इंट्रिंसिक Motivation है that means कि आंतरिक प्रेरणा है, आंतरिक अभिप्रेरणा है जो अंदर से आपके आ रही है, किसी भी चीज को करने की जो इच्छा शक्ति है वो अंदर से जग रही है, चेंजेस आ रहे हैं जो वो एकदम विद इन आ रहे हैं और परमानेंट चेंजेस हैं। एक्सटर्नल और एक्सट्रिंसिक Motivation की तुलना में ये जो चेंजेस हैं वो बहुत ही परमानेंट होते हैं। This leads to action. आप इसके लिए काम करते हैं और इसका इम्पैक्ट जो है बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट है। आप इसका एग्जाम्पल एक ये ले लीजिए कि कोई एक बहुत ही ज्यादा ओबीज व्यक्ति है, मोटा व्यक्ति है जिसका बीएमआई बहुत ज्यादा जा रहा है और उसको अब बहुत ज्यादा हैवी एक्सरसाइज करने की जरूरत है, डाइट पे अपने कंट्रोल करने की जरूरत है। उसको दुनिया में पूरे लोग बोलते रह गए, वो उसने नहीं सुना है, किसी की बात नहीं सुनी है, लेकिन एक पॉइंट ऑफ टाइम पे उसको खुद, खुद को उसने मिरर में देखा और उसको ये महसूस हुआ कि मैं एक ऐसा दिखने वाला या दिखने वाली व्यक्ति हूँ तो मुझे काम करना चाहिए। तो उस वक्त उसके बाद से वो अपने डाइट को खुद वॉच करेंगे, वो अपनी एक्सरसाइज की जिम्मेदारी खुद लेंगे। वो क्या होगा वहां पे इम्पैक्ट क्या हुआ, Motivation कहाँ से आया, वो आया इंटरनली, वो Motivation आया है बिल्कुल इंटरनली, अंदर से Motivation आया है। और अब जो चेंजेस आएंगे उन व्यक्ति में वो बिल्कुल परमानेंट होंगे। वो अब वो अपनी चीजों को सिर्फ दिमाग तक सोच सोच के नहीं रखेंगे, अब उसको वो एक्शन में परिवर्तित करेंगे। इसका एक एग्जाम्पल और ले लीजिए कि होमवर्क, कुछ बच्चे ये सोच के होमवर्क करते हैं कि होमवर्क मिला है तो हमें करना है, और कुछ बच्चे ये सोच के होमवर्क करते हैं कि मुझे होमवर्क करना है, मेरी प्रैक्टिस होगी और मेरे जो कॉन्सेप्ट्स है वो बहुत ही पक्के होंगे। जैसे मैंने अभी कहा कि आप अपने परफॉर्मेंस को बूस्ट कर सकते हैं Delhi Bytes के साथ, बहुत सारे बच्चे इस बात को सुनेंगे, लेकिन उसको ज्वाइन करने वाला, जाके विजिट करने वाला बहुत ही कम बच्चा होगा, क्योंकि हम वहां पे आंतरिक रूप से प्रेरित ही नहीं है कि हमें काम करना है। मैं ये नहीं कह रही कि आप काम नहीं करना चाहते हो, लेकिन वहां अंदर से जो प्रेरणा है कि हमें करना है और किसी हाल में करना है, दस मॉक पेपर लगाने हैं, एनी how मैंने आज Motivation का टॉपिक खत्म किया है, आज पढ़ा है और आज इससे रिलेटेड जितने क्वेश्चंस हैं वो मैं इसको लगा करके इस पूरे टॉपिक को बहुत अच्छे से पक्का कर लूंगी, पक्का कर लूंगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, आप इंटरनली मोटिवेटेड है तो आपको CTET, अगला CTET जब भी आएगा आपको बहुत अच्छे से पेपर सॉल्व करना है और अपने आप को CTET में बहुत अच्छे अंकों के साथ सफल बना लेना है। तो वो जो Motivation है वो आंतरिक है, वो किसी के कहने से नहीं आ रहा है, वो अपने आप हो रहा है। नेक्स्ट is extrinsic Motivation, जहां पे बात हो रही है एक्सटर्नल Motivation की। ये रिवॉर्ड्स के ऊपर काम करता है, चेंजेस परमानेंट नहीं होते, बिल्कुल टेम्परेरी चेंजेस होते हैं और पेरिफेरल होते हैं, बिल्कुल बाहरी बाहरी सतहों पे होगी चेंजेस और नेगेटिव इसका प्रभाव बहुत ही ज्यादा है। अब देखो ये बात कैसे कह रहे हैं, एक एग्जाम्पल जो अभी बच्चे का लिया कि उसने होमवर्क किया, कुछ बच्चे ये सोच के होमवर्क कर लेते हैं कि होमवर्क मिला है और अगले दिन मैम जो है या सर जो है वो हमें गुड देंगे।
अगर मैंने अच्छे से होमवर्क किया है तो उसके पास एक लालच है कॉन्स्टेंटली दिमाग में कि उसे होमवर्क इसलिए करने क्योंकि उसे अपनी कॉपी में गुड चाहिए, या उसे ये चाहिए कि टीचर उसके लिए सारे क्लास के बच्चों से क्लैप कराए। तो वहाँ पे क्या है, रिवॉर्ड के लिए उससे जो पुरस्कार मिल रहा है उसके उस काम करने से, तो वो उसके लिए motivation का काम कर रहा है। और ये क्या है, ये एक एक्सटर्नल motivation है, अंदर से उसके कोई ऐसा भाव नहीं है, उसको बाहर से है कि उसको जो मिल रहा है वो बहुत अच्छा लग रहा है, तो वो, वो बिहेवियर यानी होमवर्क करने का जो बिहेवियर है उसको शो करेंगे। तो ये कहीं ना कहीं ये खत्म भी हो सकता है। अगर रिवॉर्ड खत्म हुआ तो ये वाला जो motivation है, जो काम करना और बिहेवियर है वो भी खत्म हो जाएगा, बट ये वाला कभी भी खत्म नहीं होगा, ये चलते रहेगा, क्योंकि आपके अंदर से ये चीज आ गई है कि आपको कोई चीज बेहतरी के लिए अपने करना है तो आप वो करोगे। तो ये जीवन पर्यंत चलते रहेगा, लेकिन ये कहीं ना कहीं जब डिपेंडेंट है तो ये खत्म होने की भी संभावना रहती है। Now moving to next one thing more, जिसको हम थ्योरीज ऑफ motivation में भी काउंट करते हैं और कहते हैं इसको पुल और पुश फैक्टर। इन, इसको दिया था जेम्स कॉलमैन ने, और इनका ये कहना था कि जो हम मोटिवेट होते हैं वो पुल और पुश की तकनीक से होते हैं। पुश अपनी तरफ कोई चीज खींच रही है तो वो सेल्फ motivation है, सेल्फ की तरफ आप खींचे चले आ रहे हो। कोई एक चीज है जो बॉडी स्ट्रक्चर था अच्छा नहीं लग रहा था, मैंने जब मिरर में देखा मैं पसंद नहीं खुद को कर पा रही थी, एक अच्छी बॉडी ने मुझे मोटिवेट किया है तो अपनी तरफ खींचा है, तो उसको पुश कहते हैं, यानी सेल्फ motivation. तो कहीं ना कहीं ये इंटरनल है, internal motivation, intrinsic motivation, and push, uh, sorry pull जो है वो एक्सटर्नल motivation हम कहते हैं, अपनी ओर वो खींच रहा है हमें, हम उसकी तरफ नहीं खींच रहे हैं। अंतर समझिएगा, हम उसकी तरफ नहीं खींच रहे हैं, वो हमें अपनी तरफ खींच रहा है। एक अच्छा रिवॉर्ड हमें अपनी तरफ खींच रहा है तो हम कोई काम कर रहे हैं, अदरवाइज नहीं कर रहे हैं। This is pull and push factor of given by James Coleman of motivation. ये motivation इस तरीके से काम करता है, जेम्स कॉलमैन ने भी हमें बताया था। Now moving to motivation cycle. Motivation का भी एक साइकिल है जो चलते रहता है। हमें जरूरत किसी चीज की पड़ी, राइट, कोई एक ऐसी चीज है जिसकी जरूरत पड़ी। लेट से कॉन्सेप्ट पक्के करने हैं, हमने ड्राइव, ड्राइविंग फोर्स उसका क्या था, CTET क्वालिफाई करना है because उससे नौकरी मिलेगी। इंसेंटिव क्या था, नौकरी का जो सैलरी है बहुत ही अच्छा है, भाई केवीएस में हो जाता है तो क्या होगा, मेरा तो एटी थाउजेंड सैलरी बनेगा, सिक्सटी फाइव थाउजेंड बनेगा, मुझे इतनी छुट्टियाँ मिलेंगी, तो क्या है मेरे पास इंसेंटिव है, ठीक है। और मैंने क्या किया, गोल फिक्स कर लिया कि मुझे अब यही करना है। गोल अगर अचीव नहीं हुआ तो फिर से नीड हमारी बढ़ी और फिर से हमको ड्राइविंग फोर्स मिला, फिर इंसेंटिव के ऊपर हमने देखा और फिर से हमने गोल के को टारगेट कर लिया। तो ये कंप्लीटली एक सर्कुलर मैनर में चलते रहता है, जिसको कि हम motivation साइकिल कहते हैं। Moving to the next approaches and schools of psychology जो motivation के बारे में बात करता है, तो सबसे पहला है और सबसे पुराना है that is behaviourism approach.
जिसमें law of law of effect के बारे में बात कर रहे थे हम, और ये एक्सटर्नल है because इसमें रिस्पॉन्स स्टिमुलस था, स्टिमुलस आ रहा था, उसके एवज में कुछ रिस्पॉन्स हो रहा था। तो रिस्पॉन्स जब आ रहा था तो स्टिमुलस के एवज में कोई रिस्पॉन्स आ रहा था तो वो एक्सटर्नली आ रहा था, राइट। तो दिस इज बिहेवियरिज्म, और यहाँ पे जो motivation है वो एक्सटर्नल है। नेक्स्ट इज ह्यूमनिस्टिक अप्रोच, यहाँ पे जो motivation है वो इंटरनल है, आंतरिक रूप से आ रहा है। And last is cognitive approach, ये भी इंटरनल है, संज्ञानात्मक दृष्टिकोण भी बिल्कुल आंतरिक है। हम कैसे सोच रहे हैं किसी भी चीज को करने से पहले, क्या हम उससे बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस्ड हैं, ड्राइव्ड हैं, हमारा क्या अप्रोच बन रहा है उससे, दैट इज कॉग्निटिव अप्रोच। और ह्यूमनिस्टिक अप्रोच के बारे में हम तब बात करेंगे जब हम मैस्लो के बारे में बात करेंगे। तो he has given one of the finest motivation theories, जिसको हम देखेंगे समझेंगे, बहुत ही अच्छी थियरी है। तब हम बात करेंगे ह्यूमनिस्टिक अप्रोच के बारे में। जो थियरीज हैं motivation पे वो क्या-क्या हैं। सबसे पहली थियरी है जो सबसे अच्छी थियरी मानी जाती है वो है अब्राहम मैस्लो की। फिर मैकडूगल है हमारे पास, हल्स की ड्राइव थियरी है, थॉर्नडाइक है, स्किनर है और सिगमंड फ्रॉइड है। तो थॉर्नडाइक और स्किनर को हमने पढ़ लिया है बिहेवियरिज्म के रूप में कि जो रिवॉर्ड मिल रहा है, वो जो रिवॉर्ड का काम कर रहा है तो वो इम्पोर्टेंट है because वो मोटिवेट कर रहा है कहीं ना कहीं। सिगमंड फ्रॉइड के बारे में हम पढ़ेंगे जब हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ पर्सनालिटीज और वहां पे उन्होंने किस तरीके से पर्सनालिटीज को बताया है। और सिगमंड फ्रॉइड ने भी एक बहुत ही अच्छी थियोरी दी थी जिसके बारे में हमने नाम पढ़ा था एक किसी लेक्चर में। कमेंट सेक्शन में बताइए आपको क्या याद है कि सिगमंड फ्रॉइड के बारे में हमने क्या पढ़ा था। एंड then ये तीन थिंकर्स हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, जिनके motivation के सिद्धांत हम अगले लेक्चर में कंप्लीट करेंगे। तब तक के लिए बने रहिए Delhi Bytes के साथ, और आप अब हमारे Telegram से भी जुड़ सकते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Stay tuned, stay connected to Delhi Bytes. God bless you all.